हाई फ्रेंड्स हिंदी डू कनडा के इस वीडियो में आपका स्वागत है आज हम इस वीडियो में कुछ बहुत ही जरुवत वाले वर्ट्स को सीखेंगे यह वर्ट्स ऐसे तो बहुत ही इजी है छोटे छोटे वर्ट्स है लेकिन इन वर्ट्स में इसका जो उचारन होता है थोड़ा सा there तो अभी हैं करनेडा वालाग को जो कनेड़ा बचपन से बोल रहाएन उनको को इस से प्रॉबलम नहीं होगा क्यूंकि से ब defence यह जो लोग भाय भी खर खर शींख रहेItal या फिर कोई भी language से कनड़ा सीख रहे हैं उनको इस word में इन words में थोड़ा सा confusion हो सकता है क्योंकि सारे words को उच्छारन लगभग थोड़ा सा same ही रहता है तो अगर आप कुछ उड़िटा बोल जिए कुछ थोड़ा सा difference हो गया तो दूसरा word हो जाता है तो इसलिए आज हम इस वीडियो में उन words को अच्छे से कैसे उच्छारन करना है वो सीखेंगे और साती साथ उन words को कहाँ पे यूज़ करें और उनके sentences को भी आज हम इस वीडियो में सीखेंगे तो चलिए देखते हैं तो पहला हमारा word है लड़का लड़का, तो लड़का को कनड़ा में हुड़ुगा कहते हैं हुड़ुगा, नेक्स्ट है लड़की लड़की, तो लड़की को कनड़ा में हुड़ुगी कहते हैं नेक्स्ट है बेटा, बेटा का मतलब होता है मगा बेटा का मतलब होता है मगा नेक्स्ट है बेटी, बेटी को मगडू, बच्चा, बच्चा को मगू, बच्चा को क्या करते हैं, मगू, नेक्स्ट है बच्चे, बच्चे, मकडू, बच्चे, मकडू, अभी यहाँ पर आप कहाँ पर कन्फ्यूज होईएगा, देखें वे बताते हैं, यहाँ पर देखें बच्चा है बच्चा को क्या बोलते हैं मगू बेटा को क्या बोलते हैं मगा बेटा को मगा कहते हैं तो मगू बोल दिये तो बच्चा हो गया मतलब छोटा बच्चा एक है और मगा बोल दिये तो बेटा हो गया मगलू मगलू लगा दिये तो बेटी हो गया यहाँ पर फिर ब बच्चे को मकड़ु कहता है, मकड़े भी हम लोग कहते हैं, कनड़ा में मकड़े भी कहते हैं, आप इन सब को हम सेंटेंस देखे तो, तो पहला सेंटेंस है, मेरा बेटा नहीं दिख रहा है, मेरा बेटा नहीं दिख रहा है, तो इसको हम कनड़ा में बोलेंगे, नन्ना मगा अगर आपको बेटी के बारे में बोल ला हूँ कि मेरी बेटी नहीं दिख रही है तो इसको हम कनणा में बोलेंगे नन्ना मगळु कानी सुत्तिला किसी से अगर आपको पुछनाओ कि आपने मेरे बेटे को देखा है तो हम इसको कनणा में बोलेंगे निवु नन्ना मगळु नन्नु नोडिदीरा आपने मेरे बेटे को देखा है निवु नन्ना मगळ नन्नु नोडिदीरा अगर आपको बोलना हो कि आपने मेरे बेटे को देखा है तो हम बोलेंगे निवु नन्ना मगळ नन्नु नोडिदीरा आपकी लड़की पढ़ने में बहुत अच्छी है आपकी लड़की पढ़ने में बहुत अच्छी है तो इसको हम कनण में बोलेंगे निम्मा मगळ निम्मा मगळ वोदूदरली पढ़ने में मतलब वोदूदरली अच्छी है चेन्ना गिद्दाले आपकी बेटी पढ़ने में बहुत अच्छी है निम्मा मगळ वोदूदरली तुम्बा चेन्ना गिद्दाले अगर बेटे के बारे में बोलना हो कि आपका बेटा पढ़ने में बहुत अच्छा है तो इसको हम कनण में बोलेंगे आपका बेटा पढ़ने में बहुत अच्छा है नेक्स्ट आपके कितने बच्चे हैं? अगर किसी से पूछनाओ कि आपके कितने बच्चे हैं तो इसको बच्चे बच्चे को क्या बोलते हैं? मकडू आपके कितने बच्चे हैं? तो इसको हम कनणा में बोलेंगे नीमगे यस्टू मकडी दारे यहाँ पे तो आप बोलिए तो आप इसका जवाब दीजिए के हाँ मेरा एक बच्चा है इसको हम कनणा में बोलेंगे नानागे वंदू मगू विदे बच्चा को मैं बोली हूँ मगू एक है तो मगू एक से ज़्यादा है तो मकडू तो मेरा एक बच्चा है नानागे वंदू मगू विदे तो यहाँ पे सामने वाला आपसे पूच सकता है लड़का या लड़की लड़का है या लड़की है तो इसको हम कनणा में बोलेंगे गंडू मगू ना हेंडू मगू ना तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे गंडू मगू ना हेंडू मगू ना ऐसे भी बोल सकते हैं या फिर हुड़ुगा ना हुड़ुगी ना हुड़ुगा ना अतवा हुड़ुगी ना हम ऐसे भी बोल सकते हैं गंडु मगु गंडु मगु मतलब होता है गंडु मतलब भी लड़का होता है तो गंडु मगु मतलब लड़का है तो गंडु मगु पती हो जाता है गंडा मतलों पती हो जाता है तो गंडा नहीं बोला है यहां पर गंडु गंडु मगु बोलना है ठीक है गंडु मगु मुझे एक लड़का है नानगे वंदु गंडु मगु विदे या फिर अगर बोलना हो कि मुझे एक लड़की है तो नानगे वंदु हें तुम्हारा लड़का का उम्र कितना है लड़काPacoo क्या वहलेंगे हुड़ुगा निम्मा हुड़ुगणा आपका लड़का का निम्मा हुड़ुगणा वयस्टि दे आपका लड़का का उम्र कितना है निम्मा मगना वयसू स्टी दे फ्रेंड्स वीडियो कैसे लगा कमेंट करके बताए हमारे वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्ष वीडियो में थैंक यू